Hello and welcome everyone. आज हम डिस्कस करेंगे एग्रोनॉमी सब्जेक्ट के नेक्स्ट टॉपिक के बारे में डिस्कशन, जो कि है water resources and irrigation development in India and Rajasthan. सबसे पहले तो आपको पता है कि राजस्थान जो है वो एक ड्राई स्टेट में कंसिडर किया जाता है और यहाँ पर पानी की काफ़ी कमी है, तो बहुत सारे चैलेंजेस देखने को मिलते हैं। लेकिन अगर इंडियन पर्सपेक्टिव में बात की जाए तो जैसे जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो रही है, एग्रीकल्चर की नीड इंक्रीज़ हो रही है, तो एग्रीकल्चर सेक्टर में भी पानी की बहुत ज़्यादा डिमांड है। लेकिन बढ़ती पॉपुलेशन के साथ में पानी से रिलेटेड जो चैलेंजेस हैं वो डे बाय डे देखने को मिल रहे हैं। अगर हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में रेन वाटर हार्वेस्टिंग और बहुत सारे कैनाल प्रोजेक्ट्स को चलाया गया है ताकि पानी की कमी की इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाया जा सके। इसके साथ ही कुछ एफिशिएंट वाटर मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस और टेक्नोलॉजीज़ को भी हमारे एग्रीकल्चर सिस्टम में अडॉप्ट किया गया है ताकि इरी-, सस्टेनेबल इरिगेशन डेवलपमेंट हो सके। अब हम बात करेंगे water resources and irrigation in India. सबसे पहले चैलेंजेस देखते हैं। तो जैसे जैसे पॉपुलेशन इंक्रीज हो रही है, वाटर के रिसोर्सेज कम हो रहे हैं, तो ये सबसे बड़ा चैलेंज है कि पानी की बहुत कमी है। इसके अलावा एग्रीकल्चर की डिमांड भी इंक्रीज हो रही है। एग्रीकल्चर में भी वाटर स्ट्रेस अब ज़्यादा देखने को मिलता है प्लांट्स में, तो वहाँ पर भी पानी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा है। इनिशिएटिव्स की बात करें तो rain water, rain water harvesting से रिलेटेड बहुत सारे प्रोजेक्ट्स को चलाया गया है और रेन वाटर को स्टोर करना ही अब वाटर स्कैरेसिटी को आ, दूर करने का एकमात्र हम बोल सकते हैं सॉल्यूशन है। इसके अलावा कैनाल सिस्टम्स को अडोप्ट किया गया है ताकि एग्रीकल्चर में वाटर डिस्ट्रीब्यूशन को एफिशिएंट बनाया जा सके। टेक्नोलॉजिकल एडवांसेस की बात करें तो मॉडर्न इरिगेशन टेक्निक्स को यूज़ किया जाता है ताकि वाटर की एफिशिएंसी को मैक्सिमम ले सकें। जैसे कि modern agriculture, modern irrigation techniques में जैसे कि हम इन्वॉल्व कर सकते हैं ड्रिप इरिगेशन सिस्टम या स्प्रिंकलर इरिगेशन सिस्टम, जहां पर हमें मैक्सिमम वाटर यूज एफिशिएंसी प्राप्त होती है। नेक्स्ट आता है राजस्थान के पर्सपेक्टिव में बात करें तो वाटर स्कैरिसिटी, आपको पता है कि ये ड्राई स्टेट है, यहाँ पर पानी की काफ़ी कमी है। ग्राउंड वाटर भी जो है वो धीरे धीरे बहुत नीचे जा रहा है, तो ग्राउंड वाटर डिप्लेशन देखने को मिलता है। Day by day climate change हो रहा है, जिसका भी वाटर अवेलेबिलिटी के ऊपर काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है। गवर्नमेंट मेजर्स की बात करें तो कुछ कैनाल प्रोजेक्ट जैसे कि इंदिरा गांधी कैनाल प्रोजेक्ट आप सभी को जान, आप सभी जानते होंगे, इसके थ्रू लोगों को वाटर एक्सेस दी जाती है। इसके अलावा different water efficient farming practices जो हैं उनको प्रमोट करने में गवर्नमेंट का काफ़ी रोल है। इसके अलावा कुछ ऐसी क्रॉप्स के लिए अवेयरनेस जनरेट कर रही है गवर्नमेंट जिसके कि पानी की कम रिक्वायरमेंट होती है, जो कि कम पानी यूज़ करती है, ऐसी क्रॉप्स को ग्रोइंग करने पर ये जो गवर्नमेंट है ये फोकस करती है। नेक्स्ट आता है सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस। तो जैसा हमने डिस्कस किया कि drip and sprinkler irrigation system को के यूज़ को एनकरेज किया जाता है ताकि पानी का ऑप्टिमम यूज़ हो सके। नेक्स्ट आते हैं water resources in India. तो आप सभी को पता है मेजर वाटर रिसोर्सेज जो हैं वो सरफेस वाटर है, ग्राउंड वाटर है और रेनफॉल है। सरफेस वाटर्स जैसे कि major rivers like Ganga, Yamuna, Brahmaputra, ये वाटर के काफ़ी अच्छे सोर्स माने जाते हैं और अलग-अलग जगह पर डैम्स और रिजर्वायर्स को भी कंस्ट्रक्ट किया जाता है ताकि वाटर वाटर का स्टोरेज किया जा सके। ग्राउंड वाटर की बात करें तो जैसे कि कुएँ वगैरह से, ट्यूबवेल वगैरह से एग्रीकल्चर और डोमेस्टिक वाटर की सप्लाई के लिए ग्राउंड वाटर जो है वो एक अच्छा सोर्स माना जा रहा है। रेनफॉल, जो रेनफॉल जब होती है तो रेन वाटर की हार्वेस्टिंग एक बेस्ट सॉल्यूशन है ताकि पानी की कमी की प्रॉब्लम को से छुटकारा पाया जा सके। इसके अलावा बहुत सारे प्रिसिपिटेशन प्रिसिपिटेशन होते हैं। प्रिसिपिटेशन का मतलब होता है कि बादलों से पानी का किसी भी फॉर्म में सॉइल की सरफेस पर गिरना, फिर चाहे वो आइस के फॉर्म में हो या वो या फिर वो पानी के फॉर्म में हो, तो इसे बोलते हैं प्रिसिपिटेशन। तो ये भी वाटर की अवेलेबिलिटी को इन्फ्लुएंस करता है। नेक्स्ट आता है राजस्थान में वाटर रिसोर्सेज कौन कौन से हैं। तो आपको पता है राजस्थान में कहीं कहीं कुएँ और ट्यूबवेल से भी आ, पानी आ, को निकाला जाता है। रिवर्स और लेक्स की भी अवेलेबिलिटी है, जैसे कि हाँ अगर हम बात करें तो पेरिनियल्स पेरिनियल जो रिवर है और सीजनल रिवर रिवर जो हैं वो भी राजस्थान में हैं। उसके अलावा आर्टिफिशियल लेक्स और डैम्स को भी कंस्ट्रक्ट किया जाता है पानी को स्टोरेज करने के लिए। ग्राउंड वाटर चैलेंजेस की बात की जाए तो बहुत सारे इश्यूज आते हैं क्योंकि ग्राउंड वाटर जो है वो डे बाय डे डिप्लेट हो रहा है, ग्राउंड वाटर बहुत नीचे जा रहा है, लेकिन फिर भी ग्राउंड वाटर से अभी तक काफ़ी हद तक पानी की सप्लाई हो रही है। मेजर कैनाल्स की बात करें तो इंदिरा गांधी कैनाल्स और गंगा कैनाल्स जो हैं वो एक्सटेंसिव सोर्स हैं पानी को प्रोवाइड कराने का। इनको इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है ताकि एग्रीकल्चर सेक्टर में इरिगेशन को इरिगेशन की प्रोसेस को कंप्लीट किया जा सके, फ्लड कंट्रोल किया जा सके और वाटर सप्लाई एफिशिएंट तरीके से की जा सके। पर्पज़ और इम्पैक्ट की बात करें तो ये एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी को मैक्सिमाइज करने का काम करते हैं और गाँव में जो ग्रामीण जीवन है उसको काफ़ी हद तक सपोर्ट करते हैं। मैनेजमेंट और मेंटेनेंस की बात करें तो डिफरेंट ब्लॉकेज वगैरह से बच बचे रहने के लिए हमें रेगुलर जो डैम्स हैं, जो रिजर्वायर्स हैं, उनकी रेगुलर चेकिंग करते रहना चाहिए ताकि एफिशिएंट वाटर फ्लो हो सके। इंदिरा गांधी कैनाल जो कि राजस्थान में बीज और सतलज रिवर का से पानी सप्लाई करती है, जो कि वाटर स्कैरिसिटी चैलेंजेस को ख़त्म करती है, स्पेशली एरिड रीजन्स में। लोकल कैनाल प्रोजेक्ट्स की बात करें तो बहुत सारे बहुत छोटे छोटे कैनाल्स भी हैं जो कि एक लोकल लेवल पे वाटर डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती हैं और राजस्थान में internal internal local canal projects भी सम्मिलित हैं जो कि काफ़ी हद तक सस्टेनेबल एग्रीकल्चर के डेवलपमेंट में योगदान देती हैं। ये आपका टॉपिक था जिसमें कि आपको सबसे मेजर पढ़ना है कि water resources कौन-कौन से हैं और हम किस तरीके से एफिशिएंट टेक्नोलॉजीज़ का यूज़ करते हैं। तो अगर हम एक बार थोड़ा सा को अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो हम बहुत कॉमन माइंड से भी कि वाटर के रिसोर्सेज क्या-क्या हो सकते हैं, या तो किसी नदी से पानी मिल रहा होगा, या किसी कैनाल से पानी मिल रहा होगा, कुएँ या ट्यूबवेल से पानी मिल रहा होगा, या फिर जो प्रेसिपिटेशन है, जो रेनफॉल का वाटर है, जो रेन वाटर है, उसकी हार्वेस्टिंग की जाती होगी, वहाँ से ही इरिगेशन की जो प्रोसेसेस हैं उनको कंप्लीट किया जाता होगा। इसके अलावा आज के टाइम में बहुत सारी जगह हर घर घर में ट्यूबवेल हो गए हैं, तो वहाँ से भी आ, पानी की जो सप्लाई है वो कंप्लीट की जाती होगी। तो बेसिकली इससे दो नंबर के क्वेश्चन पूछने के चांसेस ज़्यादा होते हैं कि दो नंबर में आपसे पूछ लिया जाएगा मेनली मेजर कौन-कौन से रिसोर्सेज हैं, जो कि कौन-कौन से water resources हैं और कौन-कौन से जिनको कि इरिगेशन में भी यूज़ किया जाता है और किस तरीके से India और राजस्थान में irrigation resources का डेवलपमेंट है। तो इस तरीके से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share and subscribe. Thank you.